Hey guys, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. So guys, इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं, आज का पेपर हुआ है 19 अक्टूबर 2020 को, फर्स्ट शिफ्ट का पेपर हुआ है और इसमें मैथ्स, रीजनिंग और जीके के किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। SSC CHSL का आज का एग्जाम था 19 October 2019, first shift maths, reasoning and GK questions किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए हैं, कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ये सभी क्वेश्चन मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन हैं, स्टूडेंट्स के द्वारा बताए हुए गए क्वेश्चंस हैं। तो आज पूछे गए इन सभी प्रश्नों के जवाब आपको मिलने वाले हैं, एग्जाम एनालिसिस करने वाले हैं, हंड्रेड परसेंट एनालिसिस आपको रियल बताने वाले हैं। तो सो गाइस, आप सभी को बता दें कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आप सभी के जो CHSL के स्टूडेंट्स हैं उनके जो पेपर हैं वो छब्बीस अक्टूबर को लास्ट हो रहे हैं। तो 26 अक्टूबर के बाद 27 अक्टूबर से हम आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस लेकर आ रहे हैं टायर टू के लिए, और वो भी डिस्क्रिप्टिव के लिए। तो डिस्क्रिप्टिव के लिए आपको किस तरीके से पढ़ना है, किस तरीके से ऐसे लिखना है, राइट और लेटर लिखना है, तो उसके लिए न्यू क्लासेस आपके लिए आने वाली हैं विद पीडीएफ, आपको बिल्कुल फ्री पीडीएफ भी मिलेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो गाइज बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं वीडियो को और किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। सो फ्रेंड्स, अब आ चुका हूं मैं अपनी स्क्रीन पर। सबसे पहला प्रश्न अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, हाल ही में किसे एक्सिस बैंक के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? देखिए, एक्सिस बैंक के नए अध्यक्ष के रूप में, सीईओ के रूप में किससे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है राकेश मखीजा को। किसको? राकेश मखीजा को। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार 2019 किसने जीता है? देखिए, रविन्द्रनाथ टैगोर की बात करें तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने ही भारत का राष्ट्रगान जनगण मन की रचना की थी। जो जनगण मन है ये इनके द्वारा ही लिखा गया था। अगर रविन्द्रनाथ टैगोर की बात करते हैं तो इन्होंने इनको 1913 में 1913 में गीतांजलि पुस्तक के लिए गीतांजलि पुस्तक के लिए इनको नोबेल प्राइज़ भी दिया गया था। क्या दिया गया था? नोबेल प्राइज़ भी इनको 1913 में मिला था रविन्द्रनाथ टैगोर को। रविन्द्रनाथ टैगोर ने बांग्लादेश का जो बांग्लादेश का राष्ट्रगान है, बांग्लादेश का भी राष्ट्रगान आमार सोनार बांग्ला है, आमार सोनार बांग्ला है, इसकी भी इन्होंने रचना की थी। तो जो रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार 2019 है ये किसको दिया गया है? तो ये दिया गया है राणा दास गुप्ता को। किसको दिया गया है? राणा दास गुप्ता को। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, हाल ही में किस देश ने फुटबॉल में अपना पहला एशिया कप जीता है? किस देश ने फुटबॉल में पहला एशिया कप जीता है? तो फुटबॉल की बात करें तो फुटबॉल में 11 प्लेयर होते हैं, इसी तरीके से हॉकी में भी 11 प्लेयर होते हैं और इसी तरीके से क्रिकेट में भी 11 प्लेयर होते हैं। तो फुटबॉल, हॉकी और क्रिकेट तीनों के अंदर ही 11 प्लेयर होते हैं। कभी-कभी एग्जाम में आपसे ये भी पूछ लेता है। फुटबॉल में अभी एक शिफ्ट में पूछा गया था कि डूरंड कप किस खेल से संबंधित है, डूरंड कप किस खेल से संबंधित है, तो डूरंड कप भी आपका फुटबॉल से ही संबंधित है। अगर फुटबॉल में अपना पहला एशिया कप किस देश ने जीता है इसकी बात करें तो कतर ने पहला एशिया कप जीता है। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, हाल ही में बेस्ट वंडर पार्क का उद्घाटन कहाँ किया गया है? बेस्ट वंडर पार्क का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो न्यू दिल्ली में बेस्ट वंडर पार्क का उद्घाटन किया गया है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है पांच संख्याओं का मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है। मैथ्स से रिलेटेड क्वेश्चन किस प्रकार के पूछे जा रहे हैं एग्जाम में, आप ये देख सकते हैं। तो क्वेश्चन आया है पांच संख्याओं का औसत अठारह है, एक संख्या निकाल देने पर शेष संख्याओं का औसत सोलह हो जाता है, निकाली गई संख्या कौन सी है? देखिए पांच संख्याओं का औसत अठारह है तो पाँच गुणे आठ करेंगे तो अठारह पंजे नब्बे, सभी संख्याओं का पांचों संख्याओं का योग कितना होगा? नब्बे होगा। अगर एक संख्या को निकाल देते हैं तो पाँच की जगह पर संख्याएं बचेंगी चार और इनका औसत कितना हो जाता है? सोलह हो जाता है। सोलह चौके चौंसठ होता है। और पूछा है कि निकाली गई संख्या क्या है, तो पांच संख्याओं का योग नब्बे है, चार संख्याओं का योग चौंसठ है, तो नब्बे में से चौंसठ को अगर घटाएंगे तो ये बचेगा छः और यहाँ बचेगा कितना? दो। तो निकाली गई संख्या कितनी है? छब्बीस है। कितनी है? छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स निकाली गई संख्या है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन इस प्रकार का पूछा गया है, सुनीता लड़कियों की एक पंक्ति में दोनों छोर से ग्यारहवें स्थान पर है, उस पंक्तियों में पंक्ति में लड़कियों की संख्या कितनी है? अगर बात करें सुनीता की तो सुनीता एक पंक्ति है, मान लीजिए ये कोई पंक्ति है, इस पंक्ति में अगर राइट से लेफ्ट की ओर देखें, ये लेफ्ट मान लिया, इसको मैंने मान लिया राइट, सो राइट से ये कितने प्लेस पर है? इलेवेंथ प्लेस पर है। और लेफ्ट से भी बात करें तो लेफ्ट से भी कितने प्लेस पर है? इलेवेंथ प्लेस पर ही है। यानी कि लेफ्ट से और राइट से देखें तो ग्यारहवें स्थान पर है। अगर ग्यारहवें स्थान पर है तो टोटल की अगर बात करें तो दोनों से ग्यारहवें स्थान पर इलेवेंथ प्लेस पर है, इलेवन प्लस इलेवन, क्योंकि सुनीता को दो बार काउंट किया जा रहा है इस जगह पर, इस वजह से करेंगे एक माइनस, तो ग्यारह और ग्यारह कितने हो गए? बाईस, बाईस में से एक घटाएंगे तो कितना बचेगा? इक्कीस। तो इस सवाल का सही जवाब होगा इक्कीस। उस पंक्तियों में कितनी लड़कियां होंगी? तो उस पंक्ति में कुल मिलाकर इक्कीस लड़कियों की संख्या होगी। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, आईसीसी वर्ल्ड कप 2019 में किसे गोल्डन बॉल का अवार्ड दिया गया था? आईसीसी वर्ल्ड कप 2019 में किसे गोल्डन बॉल का अवार्ड दिया गया था? तो ये दिया गया था मिचेल स्टार्क को। किसको दिया गया था? मिचेल स्टार्क को। ये कहाँ के प्लेयर हैं? तो ये ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज हैं, तेज गेंदबाजी करते हैं और ऑस्ट्रेलिया के ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट टीम के ये प्लेयर हैं। इसी आईसीसी वर्ल्ड कप 2019 में ICC spirit of the year का भी अवार्ड दिया गया था। ICC spirit of the year का अवार्ड दिया गया था, तो ये भी किसको मिला था? ये मिला था विराट कोहली को, इंडियन कैप्टन विराट कोहली को ये ICC spirit of the cricket का अवार्ड मिला था 2019 वाले वर्ल्ड कप के लिए, खेल भावना को दिखाने के लिए। ओके फ्रेंड्स, चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट डे, डे है विश्व पर्यावरण दिवस और एग्जाम में आपसे पूछा ही जाता है। तो विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये पाँच जून को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, गेम चेंजर किस क्रिकेटर की आत्मकथा है?
गेम चेंजर किस क्रिकेटर की आत्मकथा है? तो इसका सही जवाब है शाहिद अफरीदी। शाहिद अफरीदी की अगर बात करते हैं तो ये ऑलराउंडर प्लेयर हैं, ऑलराउंडर प्लेयर हैं, ये बैटिंग भी अच्छी करते हैं क्या और बॉलिंग भी अच्छी करते हैं। किसकी टीम से खेलते हैं? तो ये पाकिस्तानी टीम से खेलते हैं। काफ़ी ज़्यादा अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि गेम चेंजर किस क्रिकेटर की आत्मकथा है, ऑटोबायोग्राफी है, तो ये है सा-, शाहिद अफरीदी की। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला बाल विकास एवं कपड़ा मंत्री किसे नियुक्त किया गया है, मतलब किसे बनाया गया है? अगर महिला विकास एवं कपड़ा मंत्री की बात करते हैं तो ये बनी है कौन? स्मृति ईरानी बनी है। कौन बनी है? स्मृति ईरानी बनी है। और ये नौ, इनका जो लोकसभा क्षेत्र है वो कौन सा है? उत्तर प्रदेश अमेठी। क्या है? उत्तर प्रदेश अमेठी से ये चुनाव लड़ती हैं हाँ स्मृति ईरानी, और ये इनका लोकसभा क्षेत्र है। इन्होंने किसको हराया था? तो यहाँ पर राहुल गांधी को हराया था। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में रिपीट होने के चांसेस बनते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन मैथ का है, क्वेश्चन किस प्रकार है वो भी देख लीजिए। फ्रेंड्स आप सभी को फिर से एक बार रिपीट करके बता दूं, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, क्योंकि आपके लिए हम यहाँ पर डिस्क्रिप्टिव की क्लासेस स्टार्ट करने वाले हैं 27 अक्टूबर से विद पीडीएफ। ओके, चलिए, एक मशीन के मूल्य में 10% की वार्षिक दर आ, होने पर इस क्वेश्चन को अभी रोक लीजिए, वन मिनट प्लीज़। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम आवर्त सारणी का निर्माण किया था? उस क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट था तो इस वजह से छोड़ दिया है। किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम आवर्त सारणी का निर्माण किया? तो सर्वप्रथम मेंडलीफ ने आवर्त सारणी का निर्माण किया था। किस, किसने किया? मेंडलीफ ने आवर्त सारणी का निर्माण किया और मेंडलीफ ने मेंडलीफ के आवर्त सारणी का नियम भी इन्होंने दिया है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, वह कौन सा मूल तत्व है जो सभी जैविक यौगिकों में उपस्थित होता है? वह कौन सा मूल तत्व है जो सभी जैविक यौगिकों में उपस्थित होता है? तो इसका सही जवाब है कार्बन। कौन सा है? कार्बन है। अगर कार्बन की बात करें तो कार्बन का जो परमाणु क्रमांक है वो है सात। इसके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की बात करें तो दो पाँच इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है। बाहरी कक्षा में पाँच इलेक्ट्रॉन होते हैं और इन पाँच इलेक्ट्रॉन को बोला जाता है संयोजी इलेक्ट्रॉन। क्या बोला जाता है? संयोजी इलेक्ट्रॉन बोला जाता है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तो क्वेश्चन है बिजली का बल्ब के निर्माण में किस कांच का उपयोग किया जाता है? बिजली के बल्ब के निर्माण की बात करें तो इसमें किस कांच का उपयोग किया जाता है? तो जो बिजली का बल्ब होता है इसमें कौन सा तार लगा हुआ होता है? एक शिफ्ट में ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसमें टंगस्टन का तार लगा होता है। किसका? टंगस्टन का तार लगा होता है और इसके चारों तरफ जो कांच लगा होता है वो कौन सा होता है? फ्लिंट कांच का इसमें उपयोग किया जाता है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है बेकिंग सोडा खाने वाले सोडा का रासायनिक नाम क्या है? बेकिंग सोडा खाने वाले सोडे का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका रासायनिक नाम होता है सोडियम बाइकार्बोनेट। क्या होता है? सोडियम बाइकार्बोनेट इसका रासायनिक नाम होता है। इसके रासायनिक सूत्र की बात करें तो ये होता है N A H C O three. N A H C O three इसका बेकिंग सोडा खाने वाले सोडे का रासायनिक सूत्र भी होता है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैथ का क्वेश्चन पूछा गया है, एक घड़ी को चौदह सौ चालीस रुपये में बेचने से एक व्यक्ति दस परसेंट की हानि होती है।
वह इसे कितने रुपए में बेचे कि दस प्रतिशत का उसे लाभ हो। अगर एक व्यक्ति दस परसेंट की हानि पर बेचता है, यानी कि उसे नब्बे परसेंट पर बेचता है वस्तु को, तो वो कितने की बेचती है, चौदह सौ चालीस रुपये की बेचती है। अब वो क्या चाहता है, उस पर दस परसेंट का लाभ चाहता है, यानी कि उसे एक सौ दस परसेंट में बेचना चाहता है। तो ग्यारह सौ चौदह रुपये बटे नब्बे इंटू एक सौ दस रुपये निकाल देंगे। तो जीरो से गया जीरो और नौ से अगर कैंसिल करेंगे इसको तो ये कितनी बार कैंसिल होगा, तो एक सौ चौ ग्यारह सौ चालीस बटे नौ गुणा ग्यारह, ग्यारह सौ चालीस बटे नौ गुणा ग्यारह, इसको सॉल्व करेंगे तो नौ से कैंसिल आउट करेंगे, नौ एक नौ बचे दो, नौ दूनी अठारह और नौ दूनी अठारह, समथिंग कुछ इसी तरीके से आएगा। तो ग्यारह का गुणा करेंगे और आंसर इसका आ जाएगा। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको लगा, चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है रीजनिंग का, किस प्रकार का क्वेश्चन रीजनिंग से पूछा जा रहा है वो भी देख लेते हैं। तो क्वेश्चन है six five one five six four one five five three zero four लिखा जाता है। अगर चौंसठ सौ पंद्रह को तिरपन सौ चार लिखा जाता है तो अठहत्तर सौ छियानवे को क्या लिखा जाएगा। देखिए सिक्स से अगर फाइव की ओर जाते हैं तो माइनस का वन करते हैं, फोर से थ्री की ओर जाते हैं माइनस वन, वन से जीरो की तरफ माइनस वन और फाइव से फोर की तरफ जाते हैं तो माइनस वन करना पड़ेगा। इसी तरीके से यहाँ लॉजिक लगेगा, सात से एक कम छः, आठ से एक कम सात, नौ से एक कम आठ और छः से एक कम क्या होगा पाँच, यानी कि छः हज़ार सात सौ पचासी, सड़सठ सौ पचासी इस सवाल का सही जवाब होगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है, तो अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील विक्टोरिया झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी। तो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी, तो ये हुई थी उन्नीस सौ उनहत्तर में। और अभी एक शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया था कि उन्नीस सौ उन्नीस का सॉरी 2019 का जो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार है ये किसको मिला है, तो ये अमिताभ बच्चन को मिला है। किसको मिला है, अमिताभ बच्चन को 2019 का दादा साहेब फाल्के पुरस्कार मिला है। और इसकी शुरुआत कब हुई थी, 1969 में, उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी शुरुआत हुई थी। सो फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक करके हमें बताइएगा। इस वीडियो का टारगेट रखते हैं वन थाउजेंड लाइक का, और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ही ना भूलिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video.